एकसे डेड़ महिना यह साड़ी को अगर हैंड लूम के ऊपर बनाया जाएं वही सूरत के अंदर यही साड़ी रेपीर मशीनों के ऊपर जो जेकाड की मशीन आती है उनके उपर यही साड़ी एक दिन में 15-15 निकल जाती है नीचे दो कलर है उपर नीचे अलग अलग पैडिं नहीं किया हुआ इसको और बहुत खुब सूरत कलर है अभी सामने गर्मी का पीरियड है लाइट कलरों की डिमांड बहुत अच्छी है एकदम पॉंट्रास्ट बुट्टे दिये हुए हैं नमश्कार दोस्तों मैं जे अजमेरा अजमेरा फैसन सूरत से एक बार फिर से आप साथ में सिल्क बोला जाता है माराष्ट में पैठनी साड़ी बोला जाता है और बनारस में बनारसी साड़ी बोला जाता है यह सब होती सिल्क की साड़ी आई ही है लेकिन सूरत में जब यह बनती है तो प्रोड़क्शन बहुत हैवी प्रोड़क्शन आता है इन सब का मतलब जो हैंडलूम पे साड़ी बनती है वो साड़ी अगर 15-20 दिन या एक महिने में एक साड़ी बनती है वही सूरत के अंदर वही साड़ी एक दिन के अंदर 15-15-20 साड़ी बन जाती है जैसा कि आपने अभी देखा भी होगा आसाम के अंदर जो मेखला चादर आती है या सिल्क साडी आती है वो वहां के हैंडलूंग को प्रोटसान देने के लिए सूरत से जो सस्ती रेट में साडी जाती है वो वहां की गवर्मेंट ने उसके उपर कुछ एक्शन लिया है या सूरत के अलावा सस्ते रेट में साडी नहीं दे सकता है तो गवर्मेंट चाहे कोई भी एक्शन लेवे कैशा भी लेवे लेकिन अगर जो साडी एक महिला एक लाक रुपे में खरीती है वो ही साडी अगर आठ हजार, साथ हजार, छेजार या पाच हजार रुपे में मिलती है तो क्यों ना वो साडी सभी की रेंज में पहुँचनी चाहिए तो सूरत यही काम करता है सभी को जैसे वो लक्टकिया कार नहीं थी कि कार का एक सपना होता है कि कार सब के लिए कार हो तो टाटा ने लक्टकिया कार बना दी थी सूरत सभी के सपनों को पूरा करता है हर आ सुन्दर साडी रखी हुई है सामने आपके बॉक्स पेकिंग के अंदर आती है ये साडी बॉक्स लगा हुआ है और ये इसका पल्लू वगर है सब डिजाइन वगर है मैं अभी आपको दिखाता हूँ ये दिखे बहुत ही सुन्दर और खुबसूरत साडी है ला जवाब डिजाइन है ये इसका मैं इधर से आप लोगों को दिखाता हूँ ये देखे ये पल्लू है और ये पूरी साडी के अंदर बुटी बनी हुई है नीचे विविंग बॉर्डर दिया हुआ है दोनों साडी माथा पट्टी पे भी है और नीचे भी जो पाटली के अंदर आता है वो पुदा दिया हुआ है और साथ में पल्लू के उपर ये च्छालर वगर भी जो लटकन वगर है सब लगाई हुई है और पूरी साडी जो है बुट्टी के साथ ये देखिए पुरी बॉड़ी के अंदर बुट्टी आने वाली है ये सब जगे है आप देख सकते हैं लाश्ट में इसका बलाउज के अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही सुन्दर बलाउज दिया हुआ है बलाउज में दोनों साड में स्लीव भी दी हुई है दोनों जगे के लिए दोनों बहाँ के लिए प्लस साथ में दिया हुआ है फ्रंट और बेक बलाउज के लिए बहुत सुन्दर साडी है और बहुत यूनिक कॉंसेप्ट है तो ये इस तरीकी की डिजाइन, पहनने के बाद अगर मैं बात करूँ इस साड़ी की, तो ये देखिए, ये इस तरह से इसका लुक नजराने वाला है, बहुत ही खुबसूरत पीस है, बहुत ही सुन्दर साड़ी है, अगर ये साड़ी आप हैंडलूम पर लेने जाते हैं, द यही साडी रेपियर मशीनों के उपर, जो जेकाड की मशीन आती है, उनके उपर यही साडी एक दिन में 15-15 साडी एक मशीन से निकल जाती है, इसलिए यह सस्ते रेट के अंदर आ जाती है, और अमूमन कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि क्या फरक है दोनों साडी के अंदर, तो सूरत यही काम करता है, एक हैवी फैंसी साडी को हर कंजुमर तक इस रेट में उपलब्द करवा देता है, जिस रेट में कोई भी किसी भी स्टेट में आपको वो नहीं मिल सकती है, तो इसी तरीके की साडिया आज मैं दिखाना हूँ आपको, यह देखिए, यह कुछ न यह जो अभी पैटन मैंने दिखाया था, उसी के सारे कलर्स हैं, जो साडी मैंने आपको नजर करवाई थी, इसके बाद दिखिए, दूसरी साडी मैं दिखा रहा हूँ आपको, यह भी बहुत खुबसूरत साडी है, यूनिक कॉंसेप्ट है इसका भी, यह देखिए, नीच सारे कलरों से बनी हुई है, अलग- अलग कलर के धागे यूज कीये हुए है, उपर से कोई कलर इसके उपर डाला हूआ नहीं है, कोई डाइइंग नहीं किया हुए, कोई shaded नहीं किया हुआ इसको और अगर इसके body की बात करूं तो ये देखिए पूरी में checks अलग-अलग design बनी हुए उपर नीचे और इसके blouse की हम बात करते हैं तो ये देखिए ये जेकार्ड का ही पूरा एकदम heavy blouse इसका दिया हुआ है बहुत खुपसूरत और बहुत कुछ मंगवाना ये पैठनी साड़ी है देखिए आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी और unique साड़ी है मौर बने हुए हैं दोनों साइड पैठनी साड़ी की खास बात यही होती है कि figure में मौर रहता है उसके अंदर महराष्ट्रों में ये सब साड़ी बहुत जबरदस चल ये बॉर्डर है दोनों साइड का इसका डिजाइने बहुत सारी है पैठन बहुत सारे हैं मैं आपको दिखाता हूँ तो अगर मैं ये कह रहाता है कि अगर आप भी चाहते हैं कि छोटे रूप में ये बिजनस आप करें जाहे घर से ही करें इस तरीके के पैठन के आप 10 कर सकते हैं खर से भी अपने बिजनस को बढ़ा सकते हैं प्लस आप अल्रेडी रीटेलर हैं और कहीं से परचेच कर रहे हैं किसी होलसेलर से शायद आपको 10 परसें 15 या 20 परसें कितना एक्स्रा पे करना पड़ रहा है वो आपको नहीं पता है तो आप डारेक्ट जूड सकत यह बहुत ही सुन्दर बाननी पैटन बना हुआ है पूरा वीविंग पैटन है और इसके कलरों की अगर मैं बात करूं तो यह देखे बहुत ही खुबसूरत कलर हैं बहुत ही सुन्दर कलर हैं छे कलर इसके अंदर है में डिजाइन यह आप देख रहे हैं इस तरीके का यह देखिए और गेंजा के उपर है यह साड़ी और बहुत खूब सूरत कलर है भी सामने गर्मी का पीरियड है लाइट कलरों की डिमांड बहुत अच्छी है एकदम कॉंट्रास्ट बुट्टे दिये हुए हैं बेल बनी हुई है और पूरा हैवी जाल का पल्लू भी साथ में दिया हुआ है अगर ब्लाउज की मैं बात करूं इसके तो यह दिखे यह लपेट है और यह ब्लाउज जिसमें दोनों साइट बहां के अंदर पट्टी आने वाली है प्लेन ब्लाउज हो गया है और नेक्स्ट पीस की मैं बात करूं आज कल यह सिरोस की वर्क भी बहुत की वर्क किया हुआ है बहुत खुबसूरत साड़ी है को पर जरी यूज करी हुए इसके अंदर टेक्स्टाइल की बासा में हम लोग इसको चुहा जरी भी बोलते हैं और यह इसका हैवी ब्लाउज सिरोस की पूरी साड़ी के अंदर किया हुआ है और इसके केटलोग की बात करूं तो यह देखिए यह इसका पैटन है पुरा बहुत ही खुबसूरत कलर्स हैं इसके अंदर अलग-अलग कलर आप देख रहे हैं पांच या छे कलर का सैट आता है नेक्स्ट अगर मैं बात सिरोस की वर्क किया हुआ है पूरे बॉर्डर पे सिरोस की वर्क है बॉड़ी के अंदर भी जो है सिरोस की वर्क के बुट्टे बनाए हुए है और ब्लाउस इसका मैं दिखाता हूँ अभी आपको यह देखिए बहुत ही हैवी ब्लाउस है फुल जेकार्ड हेवी ब्लाउस इसमें साथ में दिया हुआ है और पैटन की अगर मैं बात करूं इसके अंदर तो केटलोग का नाम है सावित्री आप स्पेशल ओडर देके भी यह मंगवा सकते हैं कि सावित्री केटलोग का आप डिजाइन्स मुझे बेजिए स्क्रीन शो तो हम रेट इसलिए नहीं बोलते हैं कि हमें आगे कस्टमर को बेचने में दिक्कत नहीं आवे हमारे यहां से डीलर भी ले जाता है वो अपना नफाज उड़ता है फिर ओलसेलर लेता है फिर रिटेलर लेता है फिर कंजूमर तक वो चीज पहुंसती है तो इतने लोगों क इसलिए रेट हम नहीं बोलते हैं आपको रेट वगर जानना है आप खौल कीजिए स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है हमारी टीम आपको पूरी तरीके से गाइड करेगी यह इसके कलर जो साड़ी मैंने आपको दिखाई थी नेक्स्ट पीस में दिखाऊं बहुत ही सुन्दर पेकिंग है यह देखिए पेकिंग भी अलग अलग आती है दोस्तों यह लेट आप बॉक्स बोलते हैं इसको बहुत जबरदस पेकिंग है मैं खोल के आपको नजर करवाता हूँ यह देखिए पूरा प्योर बनारसी इसकी वर्क उपर से किया हुआ है साड़ी का लुक यह देखिए इस तरीके का आपको नजर आने वाला है इसकी डिजाइन की कलरों की बात करूं तो मैं दिखाता हूँ अभी आपको यह देखिए यह पूरा पेटर्न और कलर्स आपको मिलने वाले हैं इसके अंदर नेक्स् यह भी और गंजा के उपर है बहुत ही खुबसूरत कपड़ा है इस कपड़े की अभी डिमांड बहुत अच्छी है सिरोस की वर्क किया हुआ है साड़ी के उपर और ब्लाउस की अगर बात करूं तो यह देखिए बुटी का पूरा ब्लाउस इसके अंदर दिया हुआ है व यह पेकिंग भी आपको इसके अंदर मिलने वाली है एक पेकिंग मैंने आपको अलग से दिखाई है और कुछ पेकिंग इस तरीके के भी आती है तो बहुत सारी पेकिंग है बहुत सारे पैटर्न है इतना सब दिखा पाना समय की मर्यादा हो जाती है कि वीडियो के अंदर इतना सब हम नहीं दिखा पाते हैं, लेकिन कोशिश करते हैं, कि जो चीज आपको बताना चाहते हैं, वो पूरी बात आप लोगों तक पहुचा सके, तो अगर सिल्क का कलेक्शन कुछ भी आपको देखना है, या और कोई भी कलेक्शन हचमेरा फेशन में जो भी रहता है, सारी, स्कूर्टी, लेगिंग्स, पेटी कोट, बलाउस, फोल, तो आप स्क्रिन पर दिये गए, नंबर पर कॉल कीजिए, हमारी टीम आपको पूरा कलेक्शन भेजे की, उसके बाद जैसा भी आपने डिसीजन लेना है, वो आप ले सकते हैं, अच्टाइम बिजनस कर रहे हैं, तो विजिट कीजिए यहां पर, आईए, देखिए, समझ ये, फिर आपको जैसा भी डिसीजन लेना हो, वो आप ले सकते हैं, तो बहुत बहुत धन्यवाद, आपने शांती गुरुवक डंग से मेरी बातों को सुना, उसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्री आदा करता हूं और परणाम करता हूं, उस इशुर को जो आपके और मेरी सब के बीतर बैटा हुआ है, बहुत बहुत धन्यवाद,